तो आज हम बात करेंगे बॉलीवूड की शान सलमान भाई की आने वाली फिल्म अंतिम दा फाइनल टूथ के ट्पेलर के बारे में तो चलिए शुरू करते हैं अंतिम दा फाइनल टूथ बॉलीवूड की एक एकशन ड्रामा फिल्म है जिसका ट्रेलर काफी जादा प्रॉमिसिंग नजर आ रहा है कसम से बॉलिवुड से मुझे इतनी उमीद तो नहीं थी ट्रेलर तीन मिनिट का होने के बावजूद भी आपको कहीं पर भी बोर्ग फील नहीं होने देता और ट्रेलर को इतनी खूपसूरती से काटा गया है कि ओडियंस को इसकी स्टोरी के बारे में घंटा पता नहीं लगने वाला है फॉर शूर अंतिम फिल्म 2018 में आई मराटी फिल्म मुल्शी पैटन की हिंदी रीमेक है अगर आपने उरिजिनल फिल्म मुल्शी पैटन को देखा होगा तो आपको ट्रेलर को देखकर ये बात पता चल गई होगी कि उसके काफी सारे डायलोग इस मूवी में भी यूज किये गए है इस फिल्म में आयू शर्मा हमें विल्म के तोर पर नजर आएंगे और यही चीज मुझे इस फिल्म की खटक रही है के भाई अगर तुम विल्म हो तो मुवी में प्यार महबत कैसे कर सकते हो यही चीज बॉलिवुड की बेकार है यह लोग विल्म को विल्म रहने ही नहीं देते और यही चीज हॉलिविड हमें बहुत ही अच्छी तरिके से प्रेजेंट करता है मतलब विल्म का काम होता है मारना, दहशत फैलाना, प्यार, महबत करना नहीं और अगर उसे किसी से प्यार हो जाए तो उसे पाने के लिए वो पूरी दुनिया की बैंड बजा सकता है अब बात करूँ इस फिल्म के ट्रेलर की कम्यों की तो इस ट्रेलर में आयुशर्मा की परफॉर्मेंस किसी भी एंगल से फिट नहीं बैठती है मेरे भाई अगर तुम सलमान भाई के अपोजिट हो तो तुमारी एक्टिंग लेवल सलमान भाई के एक्टिंग लेवल को मैश तो करनी चाहिए न और उपर से तुम्हें villain का character दिया गया भाई तो तुम्हारी acting level grand level की होनी चाहिए normal से काम नहीं चलेगा public picture नहीं देखेगी और तुम्हारा career ठप हो जाएगा गुरू film के action scenes को काफी अच्छी तरीके से direct किया गया है बट कुछ भी नया नजर नहीं आता मतलब कोई भी scene देखकर आपको ये नहीं लगेगा कि गुरू ये क्या दिखा दिया इससे पहले हमने ये कभी नहीं देखा था मतलब वही पुराना गिसा बिटा action काम चले जायागा दिक्कत नहीं है film का trailer अच्छा है मैं excited to film को देखने के लिए क्योंकि इस film में सलमान भाई ने अपनी ताकत का नहीं अपने दिमाग का इस्तमाल किया है ये कुछ नया आया इस film में for sure तो आप लोगों को ये trailer कैसा लगा ये मुझे comment करके जरूर बताएं और इस वीडियो में कुछ भी देखकर आपको खुशी हमजा आया तो इस वीडियो को like कर दे और चैनल को subscribe करना ना भूले thank you so much